Welcome to N S twenty four classes. दोस्तों आज हम बात करेंगे history की। history का आज लेक्चर है एट, जिसमें कि बात करेंगे हम किसकी, जैन धर्म की। किसकी? जैन धर्म की। ठीक है, जैन धर्म की हम बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जैन धर्म, बात करते हैं जैन धर्म की। देखिए जैन धर्म के बारे में आज हम बहुत ही ज़्यादा विस्तार से पढ़ने वाले हैं और ज़्यादा ये देखेंगे हम कि क्वेश्चन हमारे कैसे बनेंगे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो हम बात करेंगे, देखो जैन धर्म में क्या होता है, पहले तो हमें पता होना चाहिए जैन का मतलब क्या होता है। देखिए जैन का मतलब होता है जिन, जैन का मतलब होता है जिन, और जिन का मतलब होता है इंद्रियों, इंद्रियों, इंद्रियों पर विजय करने वाला, करने वाला। ठीक है, इंद्रियों पर विजय करने वाला। इससे पहले, इससे पहले क्या कहते थे? इससे पहले कहते थे निग्रंथ। क्या कहते थे? निग्रंथ। ठीक है, इससे पहले इसे क्या कहते थे? निग्रंथ कहते थे। ठीक है, देखिए जैन धर्म की जो भाषा है वो कौन सी है? वो है अर्धमगधी। अर्धमगधी, अर्धमगधी भाषा है। या अगर आपको अर्धमगधी नहीं दे रखा है तो आप कहेंगे कि प्राकृत भाषा है। आपको क्लियर करता चलूँ मैं, आपको ये आपको ध्यान रखना है कि जैन धर्म की हम बात कर रहे हैं। जैन धर्म में जिनका मतलब होता है जो इंद्रियों पर काबू कर लेता है, इंद्रियों पर काबू करने वाला कि अपने आप पर एकदम कंट्रोल करने वाला। ठीक है, अपने ऊपर कंट्रोल करने वाला, इंद्रियों पर काबू करने वाला कहलाता है। इसको पहले निग्रंथ भी कहते थे। ठीक है, इसकी जो भाषा है वो अवधी है। अगर आप अवधी भाषा एग्जाम में अगर आपके नहीं दी है तो आप कहेंगे कि प्राकृत भाषा है ये। ठीक है, आप यहाँ तक ये समझ गए। चलिए इसका आगे आपको मैं बताता हूँ। और देखिए बात करते हैं गुरु की। सबसे पहले हम बात करेंगे गुरु की। ठीक है, देखिए गुरु की अगर हम बात करते हैं तो कितने गुरु को हम कह, पहले तो हम ये जान लेते हैं गुरु को क्या कहते हैं। गुरु को कहते हैं जैन धर्म में तीर्थंकर, तीर्थ कर। ठीक है, तीर्थंकर क्या कहते हैं? तीर्थंकर। ठीक है, जो तीर्थंकर हुए वो कितने हुए? वो चौबीस, चौबीस तीर्थंकर हुए। ठीक है, जैन धर्म में कितने तीर्थंकर हुए? चौबीस तीर्थंकर हुए। देखिए हम चौबीस तीर्थंकर हम पूरे नहीं पढ़ेंगे क्योंकि चौबीस तीर्थंकर की लिस्ट हो जाएगी बहुत लंबी, पर हम वो वो तीर्थंकर पढ़ेंगे या वो वो तीर्थंकर हमें याद रखना है, वो वो गुरु हमें याद रखना है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, देखिए सबसे नंबर एक पे देखते हैं हम, पहले ऋषभदेव। कौन हुए? ऋषभ, ऋषभदेव।
कौन थे? ऋषभ देव। कौन थे? सबसे पहले ऋषभ देव। देखिए दूसरे थे अजित, अजितनाथ, ठीक है, दूसरे कौन थे? अजितनाथ। तीसरे थे आपके संभवनाथ, संभवनाथ, ठीक है। चौथे थे आपके अभिनंदन, अभिनंदन, अभिनंदन नाथ, ठीक है, अभिनंदन नाथ। बात करेंगे हम सातवें की, डायरेक्ट हम सातवें पे पहुंचेंगे। सातवें की बात करेंगे सुपार्श्वनाथ, सुपार्श्वनाथ, ठीक है, सुपार्श्वनाथ। बात करेंगे हम उन्नीसवें की। अब देखिए उन्नीसवें का नाम था मल्ली, मल्लीनाथ। क्या नाम था? मल्लीनाथ। ते बाईसवें की बात करेंगे अब हम, बाईसवें की हम बात करेंगे तो बाईसवें का नाम थे, नाम था उनका अरिष्ट नेमी, अरिष्ट नेमी। क्या नाम था? अरिष्ट नेमी। बात करेंगे तेईसवें की, तो तेईसवें जो गुरु थे वो थे आपके पार्श्वनाथ। क्या नाम था? पार्श्वनाथ। चौबीसवें की बात करेंगे हम महावीर स्वामी। क्या नाम था? महावीर स्वामी। देखिए अब इनके बारे में हम आपको कुछ और चीज़ भी बताएंगे। इनके प्रतीक चिन्ह, प्रतीक चिन्ह से कहने का मतलब हमारा यह है, जैसे कि आपने देखा होगा कहीं चूहा देखा होगा, चूहा, जब आपने चूहा देखा होगा तो आपको पता चला होगा कि ये जो है चूहा जो प्रतीक चिन्ह है वो किसका? गणेश जी का है। किसका? गणेश, किसका? गणेश जी का, ठीक है। तो इसी तरीके से इनके एक प्रतीक चिन्ह हुआ करते थे। कैसे? इनका हुआ करता था सांड। क्या हुआ करता था? सांड, ठीक है। इनका हुआ करता था हाथी, हाथी। इनका हुआ करता था घोड़ा, ठीक है। इनका हुआ करता था बंदर, ठीक है, बंदर हुआ करता था। इनका हुआ करता था एक इस तरीके से एक चिन्ह बना हुआ होता है, इस तरीके से, ठीक है, यहाँ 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 यहाँ, ठीक है, इस तरीके, इसको बोलते हैं स्वास्तिक चिन्ह। क्या बोलते हैं? स्वास्तिक। जो सबसे jain धर्म का जो सबसे महत्वपूर्ण या इम्पोर्टेंट जो या सर्वाधिक प्रसिद्ध कह सकते हैं, या कुछ भी कहो आप के प्रसिद्ध कह सकते हैं, तो ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बस यही वाला था, ठीक है। बात करते हैं और हम मल्लीनाथ की, तो इनका था कलश। क्या था? कलश, ठीक है, मल्लीनाथ का था कलश। और बात करते हैं हम अरिष्ट नेमी की, तो इनका था शंख। शंख आप सब लोग जानते होंगे, ठीक है। और पार्श्वनाथ का था सर्प। सर्प का मतलब सांप जिसे हम कहते हैं, ठीक है, सांप।
और महावीर स्वामी का जो था सिंह, ठीक है, ये इनके प्रतीक चिन्ह थे। अब बात करते हैं पार्श्वनाथ और महावीर स्वामी के बीच में कितना डिफरेंस रहा। इनमें रहा 250 वर्षों का इसमें जो है डिफरेंस रहा, इनके बीच में अंतर रहा कि 250 वर्षों के बाद जो है महावीर स्वामी जो है गुरु तीर्थंकर बने थे, गुरु बने एक तरह से, ठीक है। कितने साल के बाद में? 250 सालों के बाद में। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। आगे बात करते हैं हम, देखिएगा, देखिए जैन धर्म बात करेंगे। देखो हम पहले, सबसे पहले हम देखेंगे जैन धर्म के धर्म के बारे में कि क्या इनमें कहा गया है, जैन धर्म में क्या कहा गया और बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है। बौद्ध बौद्ध धर्म, ठीक है, और एक होता आपका आजीवक, आजीवक धर्म। देखिएगा मैं इसके बारे में आपको अच्छे से समझाता हूँ और कोशिश करता हूँ समझाने की। देखिएगा इसमें कहा गया कि आत्मा, आत्मा है, ठीक है, इसमें क्या गया, आत्मा है, और कहा ईश्वर नहीं है। इनका मानना है कि ईश्वर नहीं है, ठीक है। अब मेन चीज़ ये है कि इन्होंने कहा कि आत्मा है, ईश्वर नहीं है, तो इनमें कहा गया है कि संसार के प्रत्येक कण में, संसार के प्रत्येक कण में, चाहे वो सजीव हो या निर्जीव हो, उसमें आत्मा है। कहने का मतलब क्या है, अगर इंसान का शरीर कोई से भी आप तत्व मान लो या फिर कोई भी कण मान लो, ठीक है, उसके अंदर ही बताते हैं कि उसके अंदर जो है आत्मा है, ठीक है। जो इनके संस्थापक थे वो कौन थे, संस्थापक देख लेते हैं। संस्थापक थे आपके ऋषभ देव। कौन थे? ऋषभ देव, ठीक है, जिनको हम आदिनाथ, आदिनाथ से भी नाम से भी जानते हैं, आदिनाथ, ठीक है, इनको आदिनाथ भी कहते हैं, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा है कि प्रत्येक संसार के, मैं लिखे देता हूं, संसार के प्रत्येक, संसार के प्रत्येक कण में आत्मा है, चाहे वो सजीव है या निर्जीव, सजीव या निर्जीव, ठीक है, चाहे वो वस्तु, चाहे वो कण सजीव है या निर्जीव, ठीक है, कहने का मतलब यह है। बात करते हैं हम बौद्ध धर्म की। देखो बौद्ध धर्म में क्या गया है, कहा गया है कि आत्मा नहीं है, आत्मा नहीं है, ठीक है। कहा गया कि ईश्वर भी नहीं है, इसमें दोनों चीज़ों को मना कर दिया गया। अब क्या हुआ, अब ये एक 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 ये आजीवक धर्म के जो संस्थापक थे, इनका नाम था मखलीपुत्र। क्या नाम था? मखली मखली, क्या नाम था? मखली पुत्र गोसाल। क्या नाम था? मखली पुत्र गोसाल, गोसाल। क्या नाम था? मखली पुत्र गोसाल। अब इन्होंने क्या किया, ये महावीर स्वामी के साथ जो है आराधना इन्होंने शुरू की थी। ज्ञान की प्राप्ति के लिए महावीर स्वामी के साथ में ये बैठे थे, पर इन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई। जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई तो इन्होंने फिर दूसरी बार इन्होंने कोशिश की ज्ञान की प्राप्ति, तभी भी नहीं हुई। हाँ, पहली बार में महावीर स्वामी जी को पहली बार में ही ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी, पर इन्हें तीन चार बार इन्होंने कोशिश की ज्ञान की प्राप्ति के लिए। तीन चार बार जो इन्होंने क्या किया, ज्ञान के लिए बैठे ही कि हमें ज्ञान की प्राप्ति हो जाए, पर इन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई। जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई तो इन्होंने कहा कि सब कुछ जो सब कुछ है वो मनुष्य के भाग्य पर निर्भर निर्भर करता है। मनुष्य के क्या कहा इन्होंने कि जो सब कुछ है वो भाग्य, मनुष्य के भाग्य पर, काय पर, भाग्य पर निर्भर करता है। किस पर करता है निर्भर? भाग्य पर निर्भर करता है। ठीक है, कहने का मतलब क्या है, अगर हम किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और और हम उसमें अगर सफल नहीं हुए तो हम क्या बहाना बनाएंगे? हम ये बहाना बनाएंगे कि हमें जो है हमारे ये नसीब में नहीं था। ठीक है, क्या कहेंगे हम? हमारे ये नसीब में नहीं था। तो इस तरीके से हमने इस चीज़ को भी समझ लिया। आगे देखिएगा, मैं एक और बताता चलूँ आपको कि मखली पुत्र गोसाल ने फिर जो इनके साथ में जो अनुयायी थे, इनके साथ में जो इनके अनुयायी थे ये और जितने भी लोग थे, तो इन्होंने क्या कर, इन, इन इन्होंने जो है जो राजा थे उनसे कहा कि हमारे लिए जो है आप कोई ना कोई रहने के बंदोबस्त कराओ या हमारे लिए कुछ गुफाएं बनवाओ। ठीक है, तो उस टाइम पे जो थे राजा थे अशोक। कौन थे? अशोक। ठीक है, कौन थे? अशोक थे वहाँ उस टाइम पर राजा कौन था? अशोक। ठीक है, तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने जो है इनके लिए अशोक ने क्या किया, देखिएगा बिहार में, कहाँ पर? बिहार में। ठीक है, बिहार में अशोक ने अशोक ने क्या किया, इन्होंने जो है बरार बरार बरा बरार की पहाड़ी, बरार के नाम से एक पहाड़ी थी, उसको कटवाया। कौन सी पहाड़ी? पहाड़ी को इन्होंने क्या करा, कटवा दिया। ठीक है, कटवाने के बाद में वहाँ पर चार गुफाएँ बनवाई। कौन, कितनी गुफाएँ बनवाई? चार गुफाएँ बनवाई। पहली लोमस, लोमस की गुफा, ठीक है, रोमस ऋषि गुफा के नाम से ऋषि गुफा। ये भी आप लिख, आप मेरे साथ में नोट्स बनाना चाहो तो नोट्स ही बनाते रहें, आपको मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ठीक है, सुदामा, सुदामा की गुफा, ठीक है, सुदामा की गुफा, ठीक है। तीसरी थी आपकी कर्ण चौपाल की गुफा, कर्ण चौपाल की गुफा थी, ठीक है। चौथी थी राजा की गुफा, राजा की झोपड़ी, क्या थी? राजा की झोपड़ी, ठीक है। ये गुफाएँ बनवाई थी अशोक ने। किसने? अशोक ने। इनके बाद में फिर जो था एक तो दशरथ। और दशरथ कौन थे? दशरथ थे अशोक का, अशोक का पोता था, पोता, पोता जानते हैं आप, ठीक है, पोता था। इन्होंने क्या करा, इन्होंने जो थी नागार्जुन की पहाड़ी, नागार्जुन नाम सुना होगा आपने, नागार्जुन, नागार्जुन पहाड़ी इन्होंने कटवाई। इन्होंने भी तीन गुफाएँ बनवाई। कितनी गुफाएँ बनवाई इन्होंने? तीन गुफाएँ बनवाई, ठीक है। इन्होंने कितनी गुफाएँ बनवाई थी? चार गुफाएँ बनवाई थी। अब इन्होंने कितनी? तीन गुफाएँ बनवाई। वो कौन सी कौन सी? गोपी की गुफा, गोपी गुफा। दूसरी बनवाई इन्होंने वादी गुफा, ठीक है। तीसरी बनवाई थी इन्होंने वाप्य, वाप्य, वाप्य का, वाप्य का गुफा, ठीक है। ये इन्होंने गुफाएँ बनवाई थी, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, इसके बाद में आपको और बताते हैं हम। बात करते हैं हम अब ऋषभ देव की। किसकी बात करेंगे? ऋषभ देव की, ठीक है, ऋषभ देव या आदिनाथ, ठीक है। बात करेंगे हम ऋषभ देव या आदिनाथ। देखिएगा पॉइंट टू पॉइंट आपको मैं बताऊंगा। जन्म की बात करें हम, जन्म की बात करें तो इनका जन्म हुआ था इक्ष्वाकु परिवार में, परिवार कहाँ हुआ था? अयोध्या में। कहाँ हुआ था? अयोध्या में, ठीक है। अगला पॉइंट देखिएगा, मृत्यु कहाँ हुई? मृत्यु की हम बात करें तो कैलाश पर्वत, कहाँ हुई थी? कैलाश पर्वत। कैलाश पर्वत कह सकते हैं आप या अट्टवाय कह सकते हैं, अट्टवाय, ठीक है, कैलाश पर्वत के अट्टवाय में। कहाँ हुई थी? कैलाश पर्वत के अट्टवाय में, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं ज्ञान की प्राप्ति। ज्ञान प्राप्त कहाँ हुआ था? ज्ञान प्राप्त हुआ था कैलाश पर्वत पर। कहाँ हुआ था? कैलाश पर्वत पर ही इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। कहाँ हुआ था? पर्वत पर, ठीक है, ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगला पॉइंट देखेंगे हम इनके पुत्र का नाम। पुत्र कौन थे इनके? पुत्र, पुत्र थे गौतमेश्वर बाहुबली। गोमतेश्वर बाहुबली, बाहुबली कौन थे? गोमतेश्वर बाहुबली। इनकी मूर्ति है 18 मीटर की। कहाँ पर है? 18 मीटर की मूर्ति है, कहाँ है? यह है श्रवण बेलगोला में। कहाँ पर? श्रवण बेलगोला में। अब ये श्रवण बेलगोला में किसने बनवाई थी? किसने बनवाई? तो चामुंड राय ने बनवाई थी। किसने? वह उस टाइम के राजा थे चामुंड राय। चामुंड राय, चामुंड राय ने बनवाई थी। अब यहाँ पर जो है एक, एक पॉइंट और भी बताता हूँ आपको। यहाँ महामस्तक का जो है एक महोत्सव मनाया जाता है या मेला लगता है, ठीक है। कौन सा? महामस्तक अभिषेक, शेख, महामस्तक अभिषेक, जो कि 12 साल में, हर 12 साल में, हर 12 साल में लगता है। इस बार लगा था वही जनवरी में, जो पहले लगा था वो कब लगा था? जनवरी 2018 में लगा था। अब कब लगेगा? अब लगेगा जनवरी 2030 में लगेगा, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे, स्क्रीनशॉट लेते रहें, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए अब बात करेंगे हम पार्श्वनाथ की, ठीक है। हमने पहले किसकी बात की थी? पहले हमने बात की थी ऋषभदेव की, अब बात करेंगे हम पार्श्वनाथ की, ठीक है। पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ को हम का प्रतीक जो है वो क्या है? सर्प, सांप, ठीक है। ये कौन से नंबर के थे? ये 23वें नंबर के थे। कौन से नंबर के तीर्थंकर थे ये? 23वें नंबर के तीर्थंकर थे ये, ठीक है। कौन से नंबर के? 23वें नंबर के। बात करते हैं इनके जन्म की। नंबर एक पॉइंट हमारे पास जन्म, जन्म कहाँ हुआ?
बात करते हैं हम जन्म की, तो जन्म हुआ इनका काशी में। कहाँ हुआ? काशी में। दूसरा पॉइंट है हमारे पास, पिता का नाम क्या था? ये आप पॉइंट नोट करते चलें मेरे साथ साथ, क्योंकि ये पॉइंट एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। इसके अलावा इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा आपका, ठीक है। अश्वसेन, जो कि काशी के राजा थे। कहाँ के थे? काशी के राजा। कौन थे? काशी के राजा थे, ठीक है। तीसरी चीज हम देखेंगे, इनकी माता का नाम क्या था? माता का नाम था वामा। क्या नाम था? माता का नाम वामा, ठीक है। बात करते हैं हम चौथा पॉइंट क्या हमारा, ज्ञान। इनकी पत्नी का नाम, पहले पत्नी देख लेते हैं। पत्नी, पत्नी अभी न्यू न्यू पेड लिया हमने ये, तो अभी थोड़ी लिखने में थोड़ी परेशानी आ रही है, इसको आप ज़्यादा माइंड ना करें। प्रभावती, ठीक है, प्रभावती। पांचवा पॉइंट है आपका ज्ञान की प्राप्ति। ज्ञान की प्राप्ति कितनी, कितनी उम्र में हुई? तो ज्ञान की प्राप्ति उनकी तीस वर्ष की उम्र में, तीस वर्ष की आयु में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है। इन्होंने तपस्या कितने, कितने दिन, इनकी तपस्या कितनी थी? इनकी तपस्या थी तिरासी दिन की तपस्या में तिरासी दिन, ठीक है, और चौरासीवें दिन जो है इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी, ठीक है। अब पूछा जाएगा कि ये तपस जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी ये कहाँ हुई थी? ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? स्थान की अगर हम बात करें स्थान की, तो ज्ञान की प्राप्ति जो हुई थी ये हुई थी आपके झारखंड, झारखंड, झारखंड में जो पार्श्वनाथ पहाड़ी है, पार्श्वनाथ की जो पहाड़ी है, पारसनाथ की, थोड़ी सॉरी, पारसनाथ की पहाड़ी जो है, कहाँ की? पारसनाथ की जो पहाड़ी की जो चोटी है, जो चोटी है उसको कहते हैं शिखर सम्मेद, सम्मेद शिखर या शिखर सम्मेद, ठीक है, बात एक ही है, सम्मेद शिखर। अब ये सम्मेद शिखर क्या होता है, मान के चलिए ये कोई पहाड़ी है इस तरीके से, ठीक है, ये कोई पहाड़ी, तो जो ये, ये चोटी होती है ना, ऊंची ऊंची सी ये चोटी है, इन्हें हम शिखर, शिखर सम्मेद कहते हैं। क्या कहते हैं? शिखर सम्मेद। अब देखिएगा यहाँ जो पहाड़ियाँ हुआ करती थी शिखर सम्मेद, यहाँ पे कितने हैं? बीस शिखर सम्मेद है। कितने? बीस। अब बीस शिखर सम्मेद में चौबीस तीर्थंकर हुए, चौबीस तीर्थंकरों में से बीस तीर्थंकरों ने यहीं पर ज्ञान की प्राप्ति की है। कहाँ? शिखर सम्मेद में, ठीक है। आपको ये पॉइंट याद रखना है बहुत अच्छे से, चलिएगा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आगे आप और, और बताते हैं आपको इसके बारे में। देखिएगा, पहले अनुयायी कौन हुए? पहले अनुयायी देखिए पहले अनुयायी हुए इनकी माता और इनकी पत्नी, ठीक है, इनकी माता और इनकी पत्नी जो है पहले अनुयायी हुए। और धर्म का प्रचार, जो धर्म का प्रचार किया था वो वो कब, कितना किया? वो सत्तर वर्ष तक किया। धर्म का प्रचार कितने वर्ष तक किया? सत्तर वर्ष तक किया, ठीक है। धर्म का प्रचार कितने वर्ष तक? सत्तर वर्ष तक किया, ठीक है। बात करें देखो गण की, देखो गण जो होते थे इनके, इन्होंने जो इनके जो गण थे वो थे चार गण। कितने गण थे? चार, ठीक है। इसको भी आप याद रखेंगे, कितने गण थे? चार गण। जो भिक्षुणी संघ था, जो भिक्षुणी भिक्षुणी जो संघ था, जो भिक्षुणी संघ था, उसकी जो महिला अध्यक्ष थी, जो महिला अध्यक्ष थी भिक्षु संघ की महिला अध्यक्ष कौन थी? तो महिला अध्यक्ष जो थी भिक्षुणी संघ की, वो कौन थी? वो थी पुष्यचूला, पुष्पचूला। कौन थी? पुष्पचूला, ठीक है। बात करते हैं हम पुष्पचूला के बाद में अगर हम बात करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। पुष्पचूला के अगर हम बाद में बात करें तो जैन धर्म में देखो तीन रत्न, रत्नों की बात होती है। देखो कितने रत्न हुए जैन धर्म में, हुए तीन रत्न, तीन रत्न हुए। कितने रत्न? तीन रत्न हुए, ठीक है। जैन धर्म के तीन रत्न, वो कौन कौन से देखिएगा। पहला हुआ आपका सम्यक दर्शन, क्या था? सम्यक दर्शन, ठीक है। दूसरा हुआ आपका सम्यक ज्ञान, तीसरा हुआ आपका सम्यक आचरण, ठीक है। सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, ये तीनों आपके जो हैं जैन धर्म से हैं, ठीक है। ये तीनों आपके जैन धर्म से हैं। यहीं पर हम बात कर लेते हैं बौद्ध धर्म की भी। देखिएगा बौद्ध धर्म के जो रत्न थे उनकी बात कर लेते हैं हम। इसमें हुए चार रत्न। कितने? चार रत्न काहे में? बौद्ध धर्म में। देखिए कौन कौन से। सम्यक मैंने आपको इसके बारे में बता भी दिया पहले, इसका अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप उसकी वीडियो देख लें, आपको इसके बारे में मिल जाएगा, ठीक है। सम्यक दृष्टि, दूसरा है आपका सम्यक वचन, तीसरा है आपका सम्यक सम्यक संकल्प। चौथा है आपका सम्यक निर्वाह। ठीक है, ये आपके आ गए किसके? बौद्ध धर्म के, बौद्ध धर्म के। ठीक है, देखिए इसके बाद में हम देखेंगे, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, देखिएगा। देखिए हम बात करेंगे जो हमने तीनों दर्शन बताए थे अभी आपको, तीनों चीज़ें बताई थी। फिर सबसे पहला क्या था? सम्यक दर्शन। सम्यक दर्शन। देखिए सम्यक दर्शन की अगर हम बात करें तो हमें देखो, पहले तो हमें ये आपको मैंने ये बता दिया कि तीन, तीन रत्न हुए, कौन कौन से? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। ठीक है, तो अब इसके बारे में भी तो हमें पता होना चाहिए कि सम्यक दर्शन होता क्या था। तो देखिए सम्यक दर्शन वो होता था, सफलता प्राप्त करने के लिए विश्वास का होना एक ज़रूरी होता है, उसे ही हम सम्यक दर्शन कहते हैं। क्या परिभाषा हो सकती है इसकी? सफलता प्राप्त करने के लिए एक विश्वास का होना या कॉन्फिडेंस का होना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या होना? विश्वास होना, विश्वास का होना, ठीक है, विश्वास का होना। कोई भी काम करने चले हम, हमें ये विश्वास होना चाहिए कि हम ये काम में सफल हो जाएंगे, ठीक है, तभी हम उस काम को जो है अचीव करने के लिए एक योग्य साबित हो सकेंगे, ठीक है। नंबर दूसरा है आपका सम्यक ज्ञान, ठीक है। देखिए सम्यक ज्ञान का मतलब क्या होता है? सम्यक ज्ञान का मतलब होता है कि अगर आपके पास कोई भी ज्ञान है, अगर आपके पास कोई भी ज्ञान है पर वो ज्ञान आपके पास संपूर्ण होना चाहिए। संपूर्ण होने का मतलब कोई भी ज्ञान है आपके पास कंप्लीट होना चाहिए। जैसे कि मान के चलो, मान के चलो 24 तीर्थंकर हुए, ठीक है, मैं कहूँ नहीं यार ये तीस, तेईस तीर्थंकर थे, तो ये मेरे पास अनकम्प्लीट जो है मेरे पास जो है ज्ञान है ये, तो ये इस चीज़ के बारे में बताया गया है इसमें, ठीक है। ज्ञान हो जितना भी हो संपूर्ण होना चाहिए। देखो इसमें कहा गया है जो भी ज्ञान हो संपूर्ण होना चाहिए, ठीक है, जितना भी ज्ञान हो। देखो इसकी परिभाषा हम कैसे लिखेंगे, देखो लिखेंगे हम जितना भी ज्ञान हो, जितना भी ज्ञान हो संपूर्ण हो या सही हो, ठीक है, क्या हो या सही हो, जितना भी ज्ञान हो संपूर्ण हो या सही हो, ठीक है, हमारी भाषा में ये हो सकता है संपूर्ण या सही, ठीक है। तीसरी चीज को हम देखेंगे आचरण, सम्यक आचरण क्या होता है? देखिएगा, सम्यक आचरण की हम बात करें तो सम्यक आचरण के बारे में होता है जैसे हमारा चरित्र। देखो चरित्र, अगर हमारा चरित्र अगर खराब होगा, अगर हमारा चरित्र अगर खराब होगा तो क्या होगा, हमें समाज वाले लोग भी हमसे बचेंगे। दूसरी चीज़, अगर कोई भी कहीं भी कोई भी कांड होगा, कांड का मतलब अगर कहीं भी चोरी डकैती या चकोरी होती, कोई भी काम होता है तो उसमें नाम हमारा लिया जाएगा। क्यों लिया जाएगा? क्योंकि हम हम पहले से उस चीज़ में इन्वॉल्व हैं। मतलब अगर हमने वो काम किया है या नहीं किया है, अगर वो काम हमने या चोरी हमने वो की है या नहीं की है, पर नाम हमारा ही आएगा। क्यों? क्योंकि हमारा चरित्र खराब हो चुका है। ठीक है, तो इसमें कहा गया है चरित्र अच्छा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? चरित्र अच्छा होना चाहिए, चरित्र हमारा अच्छा होना चाहिए। ठीक है, अच्छा चरित्र होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो इस चीज़ में इसके बारे में बताया गया आपको। ये तीनों दर्श, तीनों चीज़ों के बारे में, तीन रत्न जो थे इनके जो कहा है इन्होंने, इनके बारे में आपको जो है अच्छे से मैंने आपको बता बता दिया। आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, और आप, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो ना तो लाइक ज़रूर करें, प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। ठीक है, उससे हमें मोटिवेट मिलता है और हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए और भी प्रोवाइड करते रहेंगे। चलिए और पढ़ते हैं आगे, देखिएगा। देखिए अब हम बात करते हैं ज्ञान के मार्ग की। पहले होता है देखो ज्ञान। देखिए ज्ञान जो है, ज्ञान कैसे प्राप्त कर हम कर सकते हैं? हम पांच तरीकों, पांच तरीके से प्राप्त कर सकते हैं ज्ञान। ज्ञान प्राप्त करने के पांच प्रकार हैं। ठीक है, कितने प्रकार हैं? पांच प्रकार, प्रकार हैं ज्ञान प्राप्त करने के। सबसे पहला अगर हम देखें तो कौन सा है? यह है मुति। इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा, आप फिक्र ना करें। मुति हो गया आपका, श्रुति हो गया, श्रुति, ठीक है। तीसरा हो गया आपका आवधि, ठीक है। चौथा हो गया आपका मन पर्याय, मन पर्याय, ठीक है, मन पर्याय। और पांचवा हो गया आपका केवल्य। देखिएगा मुति का मतलब और मुति का मतलब क्या होता है इसको हम समझेंगे, इनके सारे सबके मतलब हम देखेंगे क्या क्या होता है। देखो मुति का मतलब होता है मस्तिष्क द्वारा ज्ञान प्राप्त। कहने का मतलब क्या है? मस्तिष्क द्वारा ज्ञान प्राप्त का मतलब होता है जो हम अपने दिमाग से, अपने दिमाग से सोच विचार करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं क्या ऐसा ऐसा इस धर्म में ऐसा हुआ होगा, वही हम जो है क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम दिमाग मस्तिष्क के द्वारा ज्ञान प्राप्त। किसके? मस्तिष्क के द्वारा, मस्तिष्क के द्वारा ज्ञान प्राप्त, मस्तिष्क के द्वारा ज्ञान प्राप्त, ठीक है।
क्या कहलाएगा? मस्तिष्क के द्वारा ज्ञान प्राप्त, ठीक है। क्या कहेंगे? मस्तिष्क के द्वारा ज्ञान प्राप्त होना। अब होता है श्रुति। श्रुति का मतलब होता है सुनने से, जो सुन के हम ज्ञान प्राप्त करते हैं। जैसे किसी ने कहा कि ऐसा हुआ था कि, या ऐसा किसी ने किया था, मतलब जो सुनने से हम जो हमारे अंदर ज्ञान ज्ञान मिलेगा उसे हम श्रुति कहेंगे। जैसे कि मैं आपको मैं सुना रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक है, तो आप अगर सुन रहे हैं तो ज्ञान प्राप्त हो रहा है आपको ज्ञान सुनने से। और आप देखने से प्राप्त करते हैं, देखने का मतलब जैसे कि मैंने देखा कि आप जानते होंगे कोई भी करामात कह सकते हैं हम या कुछ भी कह सकते हैं। जब मान के चलें कोई भी अभी किसी ने कोई अचंभे वाला काम हो गया, यार उसने कहा यार अच्छा यार ऐसा भी होता है, तो इसका कहने का मतलब यह है देखने से भी हमें क्या कहते हैं ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है, होती है, ठीक है। और सुनने से ज्ञान की प्राप्ति होती है हमें, ठीक है। मन पिराए का मतलब क्या होता है? देखिए मन पिराए का मतलब होता है किसी के मन की बात जान लेना। क्या होता है? किसी के, किसी दूसरे के मन की बात को ज्ञान को ज्ञान जान लेना ही मन पराया कहलाता है। किसी के, किसी के, के मन की बात, मन की बात, ठीक है, किसी के मन की बात जान लेना, ठीक है, क्या कहलाता है? मन पराय कहलाता है, ठीक है। उससे भी हमें ज्ञान प्राप्त होता है। क्या होता है? उससे भी हमें ज्ञान प्राप्त होता है, ठीक है। हमें हर ठोकर खा के, कहते नहीं, ठोकर खा के ही ज्ञान अनुभव होता है या ज्ञान प्राप्त होता है, बस वही चीज़ें हैं ये, इन चीज़ों के ज़रिए हमें ज्ञान प्राप्त होता है। देखिए कैवल्य का मतलब क्या होता है? सर्वोच्च ज्ञान, सर्वोच्च ज्ञान। कैवल्य का मतलब होता है सर्वोच्च ज्ञान। सर्वोच्च ज्ञान का मतलब होता है संसार का पूरा ज्ञान होना, संसार का पूरा ज्ञान होना, पूरा ज्ञान होना क्या कहलाएगा? कैवल्य कहलाएगा। आपको ये चीज़ें समझ में आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में यस सर बोलें और हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं हम आगे क्या। देखिएगा, मैं तुम्हें दो चार चीज़ें बहुत अच्छे से समझाना चाहता हूँ जो कि लोगों के दिमाग में एक कंफ्यूजन बना रहता है। एक होता है भिक्षुणी, भिक्षु, क्या होता है? भिक्षु, ठीक है। एक होता है आपका भिक्षुणी, ठीक है। एक होता है आपका भिक्षुणु, भिक्षु, और एक होता है आपका भिक्षुणी, ठीक है। एक होता है आपका उपासक, एक होता है आपका उपासिका, ठीक है। एक होता है आपका श्राविक, और एक होता है आपका श्राविका, ठीक है। एक होता है आपका श्राविक और एक होता है आपका श्राविका। देखिएगा, अगर ये कोई से भी धर्म में है, अगर ये कोई से भी धर्म में है और इसकी शादी नहीं हुई है, मतलब अविवाहित है, ठीक है, अविवाहित का मतलब आप जानते हैं जिसकी शादी नहीं हुई है। अगर लड़का होगा, लड़का, ठीक है, अगर लड़का होगा, ठीक है, तो क्या कहलाएगा? भिक्षु, भिक्षु कहलाएगा। अगर लड़की होगी तो क्या कहलाएगी? भिक्षुणी, ठीक है, क्या कहलाएगी? भिक्षुणी। तो इसे हम कहेंगे भिक्षुणी, भिक्षुणी, ठीक है। इसको आप समझ लें बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। देखिएगा, इसके बाद में आपको मैं बताता हूँ इसका मतलब क्या होता है। देखिएगा, इसका मतलब होता है आपका, अगर बौद्ध धर्म में, अगर बौद्ध धर्म में, ये किसी भी धर्म में, देखो मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ, किसी भी, किसी भी धर्म में अविवाहित, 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 ठीक है, किसी भी धर्म में अविवाहित लड़का हो सकता है या लड़की, ठीक है, दोनों में से कोई भी अगर है अविवाहित है किसी भी धर्म में तो भिक्षुणी, भिक्षु और भिक्षुणी कहलाएगा, ठीक है। अगर आप, अगर ये बौद्ध धर्म की बात, अब हम बात करते हैं बौद्ध, बौद्ध धर्म की। देखिए बौद्ध धर्म में अगर ये, ये अगर विवाहित है, मतलब इसकी शादी हुई हुई है, विवाहित, ठीक है, अगर ये विवाहित है तो ये कहलाएंगे, ये आप बस लड़का, ये लड़का है, ठीक है, लड़का और ये लड़की। आप इसको समझते जाएं बहुत अच्छी तरीके से, आ, ये कंफ्यूजन रहता ही है हर किसी को, तो आप इसको समझ, समझ लें, ठीक है। तो ये उपासक कहलाएगा लड़का, उपासिका कहलाएगी लड़की। बौद्ध धर्म में अगर इसकी शादी, अगर इसने जो है शादी कर ली है, ठीक है, और ये जो है इसमें धर्म में जो है इसमें प्रवेश कर लिया है, इसमें मतलब एक तरह से इस उसमें संघ में, ठीक है, या इनके प्रचार प्रसार के लिए अगर ये इसमें शामिल हो गए हैं तो इस, ये कहा जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से श्राविक और श्राविका के बारे में जान लेते हैं। ये जैन धर्म में, अगर जैन धर्म में यही कंडीशन है, ठीक है, और बस ये भी विवाहित है। तो हमने यहाँ से क्या सीखा? हमने सीखा कि अगर कोई भी किसी भी धर्म में अगर कोई भी लड़की या लड़का अगर उसमें प्रवेश करता है तो उसे कहलाएंगे भिक्षुणी, वो भिक्षु और भिक्षुणी, ठीक है। अगर बौद्ध धर्म में अगर प्रवेश करता है तो उसे कहलाएंगे उपासक और उपासिका, ठीक है। और अगर जैन धर्म में करता है तो श्राविक और श्राविका, ठीक है। इस चीज़ को आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे। अब देखिएगा, मैं इसके आगे जो है मैं आपको बताता हूँ कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें, मैं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जो होती हैं, कुछ महत्वपूर्ण नहीं, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें आपको मैं बताने जा रहा हूँ। देखिएगा, देखिए बात करते हैं हम भिक्षुणी की। एक तरफ हम लिखेंगे भिक्षुणी, ठीक है, और एक तरफ हम लिखेंगे श्राविका। क्या लिखेंगे? श्रावक और श्राविका, ठीक है। देखिएगा ये जो हैं इनकी शादी नहीं हुई है, इन्हें कहेंगे सन्यासी। क्या कहेंगे? सन्यासी। इनकी शादी हो गई है, इन्हें कहेंगे गृहस्थ। क्या कहेंगे? गृहस्थ। इनके लिए पांच नियम प्रवेश होने के लिए, प्रवेश होने के लिए, संघ में प्रवेश होने के लिए, ठीक है। इनमें है चार नियम, ठीक है, प्रवेश होने के लिए। आप ये समझते चलें बहुत अच्छे तरीके से, ऐसा आपको मुझे नहीं लगता कि कोई आपको समझा पाएगा, ठीक है। देखिए इससे पहला नियम है सत्य, हमेशा सत्य बोलना, ठीक है। दूसरा नियम है इसमें अहिंसा। क्या है? अहिंसा। अहिंसा मारपीट ना करना। तीसरा नियम है इसमें अस्तेय, अस्तेय, इसका मतलब होता है चोरी ना करना। क्या होता है? चोरी ना करना, ठीक है। चौथा नियम है इसका परिग्रह, अपरिग्रह। क्या होता? अपरिग्रह। अपरिग्रह का मतलब होता धन का, का इकट्ठा ना करना, ना करना, ठीक है। ये कहते हैं कि आप जो है धन की जो है इच्छा ना रखें और धन को इकट्ठा ना करें, ठीक है। पांचवा नियम क्या है? ब्रह्मचर्य। क्या है? ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य का मतलब होता है महिलाओं से दूर रहना, से दूर रहना। यह नियम जो है महावीर स्वामी द्वारा जोड़ा गया था। किसके द्वारा? महावीर स्वामी द्वारा जोड़ा गया। किसके द्वारा? महावीर स्वामी द्वारा यह नियम जोड़ा गया, ठीक है। तो आपको इतनी बात समझ में आई होगी। चलिएगा इसके बारे में आपको ये चार नियम ये भी आपको मैं बताए देता हूँ। देखो ये चार नियम थे। एक था मैत्री। क्या था? मैत्री। मैत्री का मतलब होता है मित्रता की भावना रखना। मित्रता का मतलब एक दोस्ती वाला भावना रखना, मतलब एक प्यार वाली भावना रखना, ठीक है। और दूसरा है आपका प्रमोद। प्रमोद का मतलब होता है प्रसन्नता, मतलब एक खुशी वाली, खुशी की भावना रखना, खुशी की भावना रखना मतलब एक अपने आप में एक मुस्कुराहट रखना या खुशी की भावना रखना, कुछ भी आप कह सकते हैं, ठीक है। तीसरा नियम है करुणा। करुणा का मतलब होता है किसी के ऊपर दया करना, दया करना, ठीक है। इसमें कहा गया है कि आपको ये दया की भावना रखना है आपको, ठीक है, किसी के भी प्रति आपको दया की भावना रखना है, यह नहीं कि आप जो है किसी को भी दया ना करें, उस पर मारपीट करें, जो भी करें, ठीक है, ये सब मना किया गया है इसमें। महा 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 महापस्त, ठीक है, इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि जो बुरे लोग हैं, बुरे लोगों की संगत से दूर रहना, बुरे लोगों की संगत से, संगत से दूर रहना, से दूर रहना, रहना, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। आगे वो हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं, तीन शब्द आपको ये याद रखने हैं, तीन शब्द हैं आपके। पहला शब्द है आपका, देखो पहला शब्द है, मैं यहाँ को लिख देता हूँ आपके लिए, सप्त भंगनीय, सप्त भंगनीय, क्या है, सप्त भगनीय, ठीक है, सप्त भगनीय पहला शब्द आपका यह है। दूसरा शब्द है आपका, पहले इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए इसका कहने का मतलब क्या है, सप्तभंगनीय का मतलब होता है कि जैसे मान के चलिएगा किसी ने भूत देखा, किसी व्यक्ति ने, किसी ने जो है कोई भूत देखा, भूत का मतलब जानते हैं, भूत प्रेत, ठीक है, किसी ने भूत देखा, अब देखने के बाद में वो कहता है, वो पूछ, वो दूसरे इंसान से पूछता है, कहता है क्या तुमने कभी, तुमने कभी भूत देखा है? उसने कहा कि नहीं, हाँ देखा है। एक तो कहता है हाँ भाई भूत में तुम ये विश्वास करते हो? कि हाँ करते हैं। दूसरे पूछा क्या तुम भूत को, को विश्वास कर, हाँ करते भी हैं नहीं भी करते हैं। तो इसी तरीके से जो स्टेटमेंट थे इनके, नहीं कहा जा नहीं सकता या, या हो सकते हैं, अरे यार मुझे नहीं पता हैं या होते हैं या नहीं होते हैं, ठीक है। इस तरीके से जो है इन्होंने सात जो है सात नियम बना दिए गए थे, मतलब सात लोगों ने इस तरीके की बात की कि हाँ हो भी सकता है कि नहीं भी हो सकता है, ठीक है। इस तरीके से जो है इसके बारे में बात की गई है, ठीक है। बात करते हैं हम, बात करते हैं हम साम्यवाद की। दूसरा नियम, दूसरी चीज़ क्या है हमारे पास, कौन सा शब्द है, साम्य, साम्य, साम्यवाद, सॉरी स्यादवाद, स्यादवाद। देखिए स्यादवाद में क्या होता है, स्यादवाद में कहा गया है प्रति एक वस्तु का अपना गुण होता है। कहा गया प्रति एक वस्तु का अपना एक गुण होता है, किसी भी वस्तु के गुणों को आप पूरी तरीके से नहीं जान सकते। क्या कहा गया इस, इस स्यादवाद में कहा गया है कि प्रति एक वस्तु का अपना एक गुण होता है और किसी वस्तु के सभी गुणों को आप नहीं जान सकते। कहने का मतलब क्या है कि आपका ज्ञान पूरा आप कभी भी ज्ञान की प्राप्ति पूरी नहीं कर सकते। ठीक है, क्या गया कहा गया है, ज्ञान की प्राप्ति आप पूरी ज्ञान की प्राप्ति पूरी कभी नहीं कर सकते। ठीक है, इस शब्द का मतलब है ये। आप लिख लें, टाइम लग जाएगा नहीं तो। चलिए ठीक है, मैं आगे वाला पॉइंट आपको बताता हूँ। अनेक अनेकतावाद, एकांतवाद, सॉरी एकांतवाद, ठीक है, एकांतवाद, अनेकांतवाद, ठीक है। अनेकांत के बाद के बारे में आपको मैं बताता हूँ इसमें क्या कहा गया है। इसमें जो है तत्व मीमांसा, तत्व मीमांसीय, यह तत्व मीमांसी है, ठीक है, क्या है ये, तत्व मीमांसी है, ठीक है। और इसमें कहा गया है कि संसार, क्या कहा गया है, संसार और आत्मा, संसार और आत्मा ईश्वर, ठीक है, इनके बारे में इसमें बात की गई है। संसार और आत्मा के बारे में इसमें जिक्र किया गया है। और इसमें कहा गया है संसार में बहुत वस्तु हैं जो अपने अपना उनका गुण होता है। क्या कहा गया है, संसार में सभी वस्तुओं का, ऐसे लिख ऐसे लिखेंगे इसको, संसार के संसार में सभी वस्तुओं का का अपना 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 गुण होता है। ठीक है, कहने का मतलब यह है कुछ बस कुछ चीज़ें होंगी आपकी स्थायी और कुछ चीज़ें होंगी आपकी अस्थायी, उसे कहेंगे हम नित्य, और एक जो स्थायी होंगी उसको कहेंगे नित्य, और जो परिवर्तनशील है उसको कहते हैं हम परिवर्तनशील ही कहते हैं। ठीक है, जो चेंज हो जाती है उसे परिवर्तनशील कहते हैं। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ते हैं। देखिएगा, बात करते हैं हम आत्मा। देखिए आत्मा के बारे में समझें आप, आत्मा, शरीर और पदार्थ। देखिएगा आत्मा, शरीर और पदार्थ के बारे में हम बात करेंगे। इसको देखो आप समझो बहुत अच्छी तरीके से, जितना आप समझ सको। ठीक है, देखिए जैन धर्म में पदार्थ जो है, जैन धर्म में पदार्थ को कहा गया है, क्या कहा गया है, पदुगल, पुद, पुदगल। क्या कहा गया? पुद्गल कहा गया। अब ये पुद्गल क्यों कहा गया है? क्योंकि जैन धर्म की जो भाषा है वो कौन सी है? अर्धमगधी है। कौन सी भाषा है? अर्धमगधी है, इसलिए इसको पुद्गल कहा गया। क्या कहा गया? पुद्गल। ठीक है, क्या कहा गया है? पुद्गल कहा गया है। देखिएगा शरीर की बात करते हैं हम। देखिए शरीर की बात करें तो हम तो इसमें कहा गया है संसार की कोई भी चीज़ हो, संसार की कोई भी चीज़ हो, संसार की कोई भी वस्तु हो, कोई भी चीज़ हो, वो पदार्थ से मिलकर ही बनती है। किससे बनकर बन-, बन-, बनती है? पदार्थ से मिलकर बनती है। अब शरीर की अगर हम बात करें तो देखो इसमें पाप भी होगा, इसमें पुण्य भी होगा, इसमें जो है आपका कर्म भी होगा। कर्म में दो तरीके के होते हैं, एक अच्छा और एक बुरा। अच्छा भी होगा और बुरा भी होगा। ठीक है, इस तरीके से हमने इसको समझा। अब देखिएगा आत्मा, जब शरीर आत्मा में चिपक जाती है, जब शरीर आत्मा से चिपक जाता है तो एक बंधन में बंध जाता है। किसमें? एक बंधन में बंध जाता है। क्या होता है? एक बंधन में बंध जाता है। ठीक है, और जब ये शरीर, जब ये आत्मा से अलग हो जाता है, जब ये शरीर आत्मा से जब अलग हो जाता है तो इसको कहते हैं मुक्ति। क्या कहते हैं? मुक्ति। ठीक है, इसको आपने समझ लिया। देखिए जब बंधन में बंध जाता है तो, और ये बंधन से अगर हमें इसे छुटाना होगा तो इसको क्या है, इसके नियम है। कितने नियम है? चार नियम है। कितने नियम है? नियम है आपके चार। ये सब जैन धर्म की बात हो रही है, ठीक है, ये सब जैन धर्म की बात चल रही है। देखो एक नियम है आपका असर्व, कौन सा? असर्व। दूसरा नियम है आपका संवर। तीसरा नियम है आपका निर्जर। क्या है? निर्जर। देखिएगा इसमें हम बात करेंगे, इसके बारे में आपको बताएंगे। देखिए पुद्गल का आत्मा की ओर बहना, पुद्गल का आत्मा की ओर बहना, ठीक है, पुद्गल का आत्मा की ओर बहना, आत्मा की ओर बहना कहलाता है असर्व। ठीक है, क्या कहलाता है? असर्व कहलाता है। संवर, संवर कहलाता है पुद्गल की ओर आत्मा का रुक जाना, रुक जाना, ठीक है, आत्मा की ओर रुक जाना संवर कहलाता है। निर्जर का मतलब होता है आत्मा से आ, जो धीरे धीरे अलग होती है, आत्मा पुद्गल से धीरे धीरे जो अलग होती है, क्या होता है? आत्मा पुद्गल से से धीरे धीरे अलग होती है, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं? निर्जर कहते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक चीज़ और आप ध्यान रखिएगा, एक क्वेश्चन आपका ये बनता है, जैन धर्म, क्वेश्चन बनता है जैन धर्म, जैन धर्म का आधार बताएं। देखिए जैन धर्म का जो आधार है वो क्या है? अहिंसा। अहिंसा का मतलब होता है हिंसा ना करना। हिंसा का मतलब होता है आपको किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, ठीक है। कोई भी हम किसी भी तरीके का हम किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, ये हिंसा अहिंसा कहलाता है, ठीक है। चलिएगा आगे देखिएगा, आगे मैं और आपको चीज़ बता देता हूँ, कुछ मंदिर और पहाड़ियाँ बता देता हूँ जो कि एग्ज़ाम में पता कर लिया जाता है। देखिए पहले हम बात करेंगे पहाड़ियों की। देखिए पहली पहाड़ी, देखो आपको आपको बस मैं चार पहाड़ियों के नाम बताऊंगा, ठीक है। चार पहाड़ियों के नाम बताऊंगा, ठीक है। उर्जन्य, उर्जन्य गिरी, उर्जन्य गिरी, पहली आपकी उर्जन्य गिरी, दूसरी है आपकी अरबुर अरबुगिरी, दूसरी आपकी अरबुगिरी, तीसरी है आपकी शत्रुजीय शत्रुंजय गिरी, ठीक है। चौथी है आपकी चंद्रगिरी, ठीक है, चंद्रगिरी। देखिएगा इसका आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में, आप बताएंगे, आपके लिए होमवर्क है ये, कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे कि ये पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं। ये पहाड़ियाँ मैं आपको बता देता हूँ कहाँ है, ठीक है। ये पहाड़ियाँ आपकी गुजरात में है, ये आपकी पहाड़ी है कर्नाटक में, ठीक है। तो आपको ये भी अच्छे से याद करना है। बात करते हैं हम मंदिर की। मंदिर की अगर हम बात करें मंदिरों की, तो एक है आपका पहला नंबर है आपका पीली पीलीताना मंदिर, पीलीताना मंदिर आपका। नंबर दो है आपका नंबर दो है दिलवाड़ा का मंदिर, दिलवाड़ा। नंबर तीन है प्रभासगिरी, प्रभासगिरी मंदिर। नंबर चार है आपका हाथी गुम्फा, हाथी गुफा। नंबर पाँच है आपका ऋषभदेव, नंबर छः है आपका अरिष्ट नेमी, अरिष्ट नेमी मंदिर। देखिए मैं आपको वो सबके बारे में बता देता हूँ कहाँ कहाँ मिलेंगे आपको ये, ठीक है, इसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिएगा पीली ताना मंदिर जो है आपका ये मिलेगा आपको गुजरात में। कहाँ मिलेगा? गुजरात में। और आपको दिलवाड़ा का मंदिर मिलेगा माउंट आबू राजस्थान में। कहाँ मिलेगा? माउंट आबू राजस्थान, ठीक है। यह आपको मिलेगा कोशाम कोशा कौशाम्बी में, ठीक है। यह आपको मिलेगा उड़ीसा में। यह आपको मिलेगा, ये दोनों आपको मिलेंगे खजुराहो में, एमपी मध्य प्रदेश, ठीक है। और ये जो बनवाए थे मंदिर, ये किसने बनवाए थे? ये चंदेल शासकों ने बनवाए थे, चंदेल ने बनवाए थे, चंदेल वंश के जो शासक थे उन्होंने बनवाए थे, चंदेल वंश, चंदेल वंश के टाइम पर ये बने थे, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे हम बात करेंगे महावीर स्वामी जी के बारे में। देखिए महावीर स्वामी जी के बारे में हम बात करेंगे बहुत अच्छे से, जैसे कि अभी हम पीछे पढ़ते हुए आए हैं उसी तरीके से अब हमें यहाँ भी ये भी पढ़ना है, ठीक है। तो महावीर स्वामी के बारे में देख लेते हैं। महावीर स्वामी, राइटिंग कोई इतनी अच्छी नहीं है। महावीर स्वामी की हम बात करें, इनके बचपन का नाम क्या था? इनके बचपन का नाम था वर्धमान, वर्धमान, ठीक है। महावीर स्वामी के बचपन का नाम था वर्धमान। इनके हम जन्म की अगर बात करें हम, तो इनका जन्म हुआ था 540 बीसी में। अगर कहीं कहीं आपको अगर 599 बीसी भी दे रखा है तो आप उसको टिक कर देना, ठीक है, कोई सा भी आप टिक कर सकते हैं। स्थान की बात करें हम, स्थान की, तो स्थान है वैशाली। कहाँ? वैशाली के निकट, ठीक है, वैशाली के निकट कुंडल ग्राम में, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे। अब बात करते हैं गण की। गण का मतलब क्या होता है मालूम है? क्षेत्र होता है एक तरह से। गण जो होता है क्षेत्र कहलाता है। जैसे किस गण के हो भाई, कौन से पिंड के हो, कहते नहीं पिंड के, कौन से पिंड के हो, बस वही गण है ये। ये जात्रिक का, कौन सा जात्रिक। बात करें जाति की, जाति है क्षत्रिय। जो क्षत्रिय जाति होती थी लड़ने के, लड़ते बहुत, मतलब ये उनके काम में आते थे ये रक्षा करने के, ठीक है। बात करते हैं हम पिता की। पिता की अगर हम बात करें तो पिता का नाम था सिद्धार्थ। बात करें हम माता की, माता का नाम था यशोदा।
क्या नाम था? यशोदा। यशोदा जो थी ये थी चेटक की बहन। किसकी? चेटक की बहन। अब चेटक कौन था? चेटक था लिच्छवी, लिच्छवी का राजा, लिच्छवी का राजकुमार, राजा नहीं राजकुमार, लिच्छवी का राजकुमार था। और लिच्छवी के जो राजा राज करते थे वो कहाँ पे हुआ करते थे? वो वैशाली में हुआ करते थे। कहाँ हुआ करते थे? वैशाली में, में राज करते थे। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। आगे देखते हैं, बात करते हैं हम पत्नी की। बात करते हैं हम पत्नी की, तो पत्नी का नाम था यशोदा। सॉरी, पत्नी का नाम देखिएगा इसमें कुछ गलती हो गई है, ये था पत्नी का नाम, पत्नी का नाम यशोदा। ठीक है, यशोदा नाम था पत्नी का, और माता का नाम था त्रिशला। ठीक है, माता का नाम क्या था? त्रिशला। बात करते हैं पुत्री की, बात कर लेते हैं यहीं पे। पुत्री की अगर हम बात करें तो नाम था पुत्री का अनोज्या, अनोज्जा, अनोज्जा। ठीक है, अनोज्या भी है कहीं कहीं लिखा हुआ, अनोज्जा भी है, अनोज्या भी है, अनोज्या प्रिय दर्शनी। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना। अब ये जो इनकी पत्नी थी ये यशोदा, इनके बारे में भी जान लेते हैं। ये थी राजा, ये जो थी राजा समरवीर, राजा समरवीर की पुत्री थी ये। किसकी पुत्री थी? राजा समरवीर की पुत्री थी। क्वेश्चन आता नहीं है वैसे, बन, बन सकता क्वेश्चन कहीं से भी, हमें सभी चीज़ें पढ़ लेनी चाहिए। ठीक है, और भी चीज़ों की हम बात करेंगे, इससे आगे हम चलते हैं। देखिएगा बड़े भाई की बात करते हैं। बड़ा भाई, देखिए बड़ा भाई कौन थे? नंदी वर्मा वर्धन। कौन थे? नंदी वर्धन। कौन थे? नंदीवर्धन। बात करें दामाद की, दामाद कौन थे? जमाली।
क्या नाम था? जमाली। बात करते हैं हम गृह त्याग। देखिए गृह त्याग जो किया था इन्होंने वो तीस वर्ष की, तीसवें वर्ष में जो है इन्होंने गृह, जब इनकी तीस वर्ष की उम्र हो गई थी तब इन्होंने गृह त्याग किया था। अब गृह त्याग करने के बाद में इन्होंने जो वस्त्र त्याग करे थे, वस्त्र त्याग किए थे, वस्त्र कब त्याग किए थे? इसके बाद में, इसके कितने बाद में? तेरह महीने भी आता है, कहीं कहीं तेरह माह भी हो सकता है, कहीं कहीं ग्यारह माह भी देगा, ठीक है, ठीक है, कहीं कहीं क्या आपको क्या देगा? ग्यारह माह, ठीक है, कहीं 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 आपको देगा तेरह माह, कहीं कहीं देगा आपको ग्यारह माह। तो आपको जो है दोनों में से कोई से भी टिक कर देना है, ठीक है। ज्ञान की प्राप्ति को कैवल्य कहते हैं, ये आपको मैंने आपको बता दिया है। अब इनके जो है ज्ञान, जब इन्होंने पहली बात हम देखेंगे कि इन्हें जो ज्ञान प्राप्त हुआ, ठीक है, अब हम देखेंगे जो इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ, ज्ञान जो प्राप्त हुआ इन्हें कहाँ हुआ, कैसे हुआ, और किस जगह पे हुआ, ठीक है, ये अब हम देखेंगे। ज्ञान की प्राप्ति के बारे में हम पढ़ेंगे। अब देखिए ज्ञान की प्राप्ति हुई इन्हें, ज्ञान की प्राप्ति को कहते हैं कैवल्य। पहले तो आप ये याद रखें, ज्ञान की प्राप्ति को कहते हैं कैवल्य। कैवल्य का मतलब होता है संसार का पूर्ण ज्ञान होना, ठीक है। गांव की हम बात करें, गांव की नहीं स्थान की बात करते हैं पहले, जब भी तो गांव आएगा। स्थान, स्थान की अगर हम बात करें तो राजगृह। बात करते हैं हम गांव की, और हम गांव की बात करते हैं तो आगा जाम्ब्रिक, जाम्ब्रिक। बात करते हैं कौन सी नदी के किनारे, नदी कौन सी थी, किस नदी के किनारे, तो था रि-, रिजुपालिका, रिजुपालिका नदी। बात करते हैं हम कौन सा वृक्ष, बात करते हैं वृक्ष, तो वृक्ष साल का वृक्ष, काय का वृक्ष, साल या अशोक। अशोक इसको भी हम क्या बोलते हैं, और ये इसमें जो है जैन, जैन धर्म में इसको बोलते क्या है, इस, इसी वृक्ष को कहते हैं शाल मिल मिली, ठीक है, शामली वृक्ष। ये जैन धर्म में बोला जाता है, किसमें, ये इसी भाषा, ये इसी धर्म में बोला जाता है, ठीक है। बात करते हैं हम इन्हें कितने उम्र में जो है ना ज्ञान की प्राप्ति हो गई, तो बयालीसवें वर्ष जो है, बयालीसवें वर्ष जो है ना ज्ञान की प्राप्ति हुई है। कितने वर्ष, बयालीसवें वर्ष में जो है ना ज्ञान की प्राप्ति हुई। अब जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई, जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो इसके बाद में इनके जो है कुछ नाम लिए गए। जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो इन्हें कहा गया महावीर। इन्हें महावीर के अलावा क्या हुआ, केवलियन, इनके, इन्हें कहा गया जिन, इनको कहा गया आहात्र, निग्रंथ, ठीक है, इनको इस नामों से पुकारा गया। देखिएगा, अगर हम बात करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगर हम बात करें इनके दो धर्म का जो प्रचार किया है वो कौन-कौन से क्षेत्रों में जो है इन्होंने प्रचार किया था, धर्म के जो क्षेत्र, धर्म के क्षेत्र के जो प्रकार जो क्षेत्र थे वो कौन-कौन से थे, वो उसमें था एक पहला आपका चंपा, चंपा जो कि अंग की राजधानी थी चंपा, ठीक है, किसकी, अंग की राजधानी चंपा। नंबर दूसरा था वैशाली, और वैशाली जो थी वज्जी की राजधानी थी, किसकी, वज्जी की, ठीक है। और नंबर तीन था आपका राजगृह। इन इन जगह पे इन्होंने धर्म का प्रचार किया, ठीक है। अब इनके हम देख लेते हैं कुछ शिष्य वगैरह हुए होंगे, ठीक है, जो इनके पहले शिष्य थे ये देख लेते हैं, पहले शिष्य कौन हुए इनके, पहले शिष्य देख लेते हैं। देखिए पहले शिष्य और प्लस जो पहले विरोधी थे, पहले विरोधी, ठीक है, पहले शिष्य और पहले विरोधी जो हुए वो कौन थे, वो जमाली थे। कौन थे, जमाली थे। अब जब जमाली थे और ये मान के चलो यहाँ महावीर, अब ये जमाली का कहना यह था कि ऐसा कौन सा धर्म है, इनका कहने का मतलब ये था कि जब तक कार्य पूरा ना हो सके, जब तक कोई भी कार्य पूरा ना हो, उसे हम ये ना समझें कि ये कार्य पूरा हो चुका है। कहने का मतलब क्या था इनका, इनका कहने का मतलब ये था कि अगर हम कोई भी कार्य कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी काम कर रहे हैं, अगर वो पूरा नहीं हुआ है तो उसे ये ना समझें कि ये पूरा हो गया है, उसको ये समझा जाए कि कार्य पूरा अभी हमें करना है, होना है, ठीक है, जब तक उसे ये ना समझा जाए कि पूरा हो गया। अब इनका कहना क्या था, महावीर स्वामी महावीर का कहना यह था कि अगर हमने अपने दिल में इच्छा पैदा कर ली है किसी काम को करने के लिए, हमने ठान ली है, तो हम उस समझो वो काम पूरा हो गया, पर ऐसा है नहीं, ठीक है। बात जो सच थी वो एक तरह से आज भी जो सच है बात वो ये है जमाली वाली। वो क्यों है, क्योंकि भाई अभी हमने कोई काम को ठान ले ली मगर वो काम जो है वो हो नहीं पाया। जैसे कि मान के चलो नौकरी पे ले लीजिए आप, नौकरी पे अगर हमने लिया, भाई हमने ठान तो लिया है कि नौकरी हमें मिलेगी या हमें नौकरी जो है सफलता उसमें हासिल होगी, भाई नहीं हुई तो फिर क्या होगा, बात तो वही है ना।
कहने का मतलब यही है कि अगर हमने किसी चीज़ के लिए ठान ली है तो वो जो है हमारे ये ना समझें कि हमने ये काम पूरा कर लिया। हाँ, उस काम को जब तक तुम अचीव ना कर लो जब तक ये नहीं समझा जाएगा जाए कि काम पूरा हो गया, ठीक है। तो इस चीज़ को हमने ये समझा, पहले शिष्य कौन थे? जमाली, और सबसे पहले विरोध किसने किया? वो भी जमाली ने किया, ठीक है। और जमाली कौन थे? इनके दामाद थे। कौन थे? दामाद थे, ठीक है। जमाली कौन थे? दामाद थे। देखिए अब मैं आपको कुछ और चीज़ें ही बताता चलूँ, आगे बढ़ते हैं। प्रथम उपदेश, प्रथम उपदेश, देखिए अब प्रथम उपदेश के बारे में बात करूं तो प्रथम उपदेश जो दिया गया था वो राजगिरह में, कहाँ दिया गया था? राजगिरह। सबसे पहला क्वेश्चन आपका ये बन सकता है, ये क्वेश्चन आपका ये बन सकता है, प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? राजगिरह में। किसको दिया था? किसको दिया था? वो दिया था मेघ कुमार को। किसको? मेघ कुमार को। किसको दिया था? मेघ कुमार को। अब आपसे क्वेश्चन बने, प्रथम भिक्षुणी कौन थी? प्रथम भिक्षु भिक्षुणी कौन थी? तो भिक्षण प्रथम भिक्षुणी थी चंपा के जो राजा थे इनकी पुत्री, चंपा के जो राजा थे इनकी पुत्री थी, इनकी पुत्री, उसका नाम, उनका नाम क्या था पुत्री का? पुत्री का नाम था चंदना। क्या था नाम था? चंदना, ठीक है, ये आप नाम याद रखेंगे। बात करते हैं, देखो अब हम बात करेंगे मृत्यु की। देखिए मृत्यु की अगर हम बात करें, मृत्यु, अगर हम मृत्यु की इनकी बात करें तो बहत्तर वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु जो है वो उस, उस बार टाइम की, मतलब उस बार सन क्या थी? चार सौ अड़सठ बीसी, ठीक है। अब ये कहाँ होती है ये भी हमें पता होना चाहिए कि मृत्यु जो हुई वो कहाँ हुई। ये हुई थी पावापुरी में। पावापुरी कहाँ हुई थी? पावापुरी में हुई थी। और ये जो थे पावापुरी में जो मलराज, मलराज कौन थे? मलराज सतीश पाल इनका पूरा नाम है, ठीक है। इनके महल में हुई थी। कहाँ? महल में, ठीक है, इनके महल में हुई थी। और यही बाद में जो इनके शिष्य हो गए थे। कौन हो गए थे? शिष्य, शिष्य हो जाते, ठीक है, हो गए थे ये, मतलब उनके मानने लगे थे ये, ठीक है। इनके महल में हुई थी इनकी मृत्यु और वहीं पे जो है इनको मानने लगे थे, ठीक है। बात करते हैं हम इनके कुछ इनके बाद में जो शिष्य हुए हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो जो शिष्य थे, देखिए शिष्यों के बारे में देख लीजिएगा, इनके ग्यारह शिष्य हुए टोटल। कितने? ग्यारह शिष्य थे। जो इनके मेन वाले शिष्य थे वो कितने थे? ग्यारह शिष्य थे। अब ग्यारह शिष्य थे। महावीर के बाद में जो था, जो महावीर के बाद में, महावीर के बाद में, महावीर के बाद में जो थे, क्या हुआ, एक ये गण हुआ करता था, गण, गण, उन्हें कहा जाता था गणधार। जो समूह हुआ करता था, जो शिष्यों का जो समूह हुआ करता था, उन्हें कहते थे गणधार। क्या कहते थे? गणधार कहते थे, ठीक है। क्या कहते थे? गणधार कहते थे। अब गणधार का जो जो अध्यक्ष हुआ वो कौन हुए? वो हुए आपके सुधर्मन। कौन हुए? सुधर्मन। सुधर्मन के बाद में कौन हुए? जम्बू स्वामी। कौन हुए? जम्बू स्वामी। जम्बू स्वामी के बाद में कौन हुए? भद्रबाहु। कौन हुए? भद्रबाहु। भद्रबाहु किसके समय थे? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य किसके समय में? चंद्रगुप्त मौर्य के समय। किसके समय में? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। ये जो थे, इन्होंने जो है यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य के समय में बारह साल का जब आ, क्या पड़ा, अकाल पड़ा या सूखा पड़ा, तो ये सब सूखे की वजह से कहाँ चले गए थे? ये चले गए श्रवण बेलगोला। कहाँ चले गए थे? श्रवण बेलगोला चले गए थे अपने सारे अनुयायियों को लेकर। कहाँ गए थे? श्रवण बेलगोला, ठीक है। यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया। अब इन्हीं के टाइम पर जो jain धर्म था वो दो संप्रदायों में या दो भागों में बट गया था। वो उसका नाम, वो कौन कौन से? श्वेतांबर, श्वेतांबर और यहाँ हो गया आपका दिगंबर। मैं आपको इसमें अभी अंतर बताऊंगा, श्वेतांबर और दिगंबर में अंतर आपको बताऊंगा, ठीक है। श्वेतांबर और दिगंबर, ठीक है, दो संप्रदायों में बट गया, श्वेतांबर और दिगंबर में, ठीक है। अब श्वेतांबर और दिगंबर में जब दो संप्रदायों में बट गया तो इसमें कुछ चीज़ें इन्होंने बताई कि श्वेतांबर में ऐसा होना है। ये लोग जो है फिर जब वहाँ श्रवण बेलगोला जब चले गए तो इन्होंने जो है कुछ नियम बनाए, मतलब कुछ चीज़ें ऐसी बताई कि क्या क्या चीज़ें ये मानते थे, क्या क्या चीज़ें नहीं मानते थे, इसके बारे में हम बात करेंगे। <clears throat> देखिएगा, सबसे पहले श्वेत, श्वेत का मतलब होता है सफ़ेद। सफ़ेद वस्त्र धारण किए इन्होंने, वस्त्र पहनते थे। क्या करते थे? वस्त्र पहनते थे, श्वेत मतलब सफ़ेद वस्त्र पहनते थे। इनके जो गुरु हुआ करते थे, गुरु कौन थे इनके? वो थे इनके स्थूल भद्र। कौन थे? स्थूल भद्र। कौन थे? स्थूल भद्र थे इनके गुरु, ठीक है। तीसरी चीज हुआ करती थी, ये कहते थे ये कहलाते थे स्नाकवासी, स्थानकवासी कहलाते थे। स्थानकवासी का मतलब होता है एक जगह पर रुके हुए, स्थानकवासी, स्थानकवासी के नाम से जाने जाते थे। चौथा हुआ इनका, ये ब्रह्मचारी नहीं मा, नहीं मानते थे, गृहस्थ। ये कहते हैं कि हम ये जो है ब्रह्मचारी नहीं है और ये गृहस्थी में विश्वास, गृहस्थ वो उसमें रहते थे। ये ये कहते थे हम गृहस्थ वो ब्रह्मचारी नहीं है, ठीक है। तीसरी चौथी चीज़ थी इनमें कि महावीर, ये कहते थे कि महावीर स्वामी, महावीर स्वामी जो थे वो विवाहित थे, मतलब उनकी शादी हुई भी थी। ये मान मानते हैं कि वो जो महावीर स्वामी थे वो गिर, वो उनकी शादी हुई भी थी। और उन्नीसवें जो उन्नीसवें जो क्या कहते हैं तीर्थंकर हुए, कौन थे बताइए आप? मल्लीनाथ। मैंने आपको बताया था मल्लीनाथ। तो ये बताते हैं कि मल्लीनाथ एक महिला थी, ठीक है। कौन कहता है ऐसा? ये श्वेतांबर। अब दिगंबर के यहाँ देख लेते हैं, ठीक है। अब दिगंबर, दिगंबर वाले क्या कहते हैं? दिगंबर वाले कहते हैं, दिगंबर, दिगंबर वाले क्या कहते हैं? देखो ये होते थे पर्वत, पर्वतनशील, मतलब एक जगह से इधर, ये मतलब कहीं कभी कहीं होते थे, कभी कहीं होते थे, मतलब ये एक तरह से ना अपने आप में चलन, मतलब मतलब एक तरह से यात्रा करा करते थे, ठीक है, इस तरीके से समझ लें आप। और ये जो है नंग रहते थे, क्या कहते थे? नंग। नंग का मतलब होता है बिना वस्त्र के, बिना वस्त्र के। इनका मानना था कि वायुमंडल जो है वो हमारा वस्त्र है। क्या है? वायुमंडल जो हमारा वस्त्र है, ठीक है, ये माना करते थे। तीसरी चीज आपकी इसमें ये कहते थे ब्रह्मचार्य को मानते थे, ये ब्रह्मचारी जीवन को मानते थे। और ये कहते थे कि महावीर जो थे वो एक अविवाहित थे, मतलब महावीर जी ने जो है शादी नहीं की थी, ये मानते हैं, नहीं की थी, ठीक है। क्या मानते हैं कि महावीर जी ने जो है शादी नहीं की थी। और इनका मानना है कि जो मल्लीनाथ थे, जो उन्नीसवें तीर्थंकर थे मल्लीनाथ, वो एक पुरुष थे। क्या थे? पुरुष। तो इनमें ये डिफरेंस है, ये आपको जो है अच्छे से देख लेना है। कुछ चीज़ें मैं आपको और बता देता हूँ, इनके जो है सत्य, इनकी जो पुस्तक हैं या इनके साहित्य जो है उसके बारे में थोड़ा आपको मैं और बता देता हूँ। देखिए इनके साहित्य के बारे में देख लेते हैं, बस ये लास्ट टॉपिक है साहित्य। देखिए साहित्य जो है इसे जो है जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है आगमन। क्या कहा जाता है? आगमन या पूर्व, ठीक है, ये कहा जाता है। सबसे मेन बात, ये जो थे बारह अंग हुए, इसमें बारह अंग थे, बारह उपांग थे, ठीक है, बारह उपांग थे, छः छः छंद्र छद्र सूत्र थे, ठीक है, चार मूल सूत्र थे, बस एक मंगली सूत्र नहीं था इसमें, ठीक है, एक नंदी सूत्र था इसमें, कौन सा? नंदी सूत्र, और एक था अनुयोग सूत्र, ठीक है, सारे सूत्र हैं, बस एक आप ये ना समझे मंगल सूत्र है, मंगल सूत्र ही नहीं है बस इसमें, ठीक है, ये चीज़ें हुआ करती थी। अब इसमें जो है आचरण सूत्र हो गया आपका, कल्प सूत्र हो गया आपका, आदि पुराण हो गया, भगवत सूत्र हो गया, परिशिष्ट पर्व पर्वन हो गया जो कि हेमचंद्र के द्वारा लिखित थी, ठीक है। और अगर हम बात करें, देखो इस चीज़ों को हम यहाँ रख देते हैं, इसके बाद में अगर हम बात करें पहली संगीति, देखिए ये क्वेश्चन आपके रह गए थे, मैं इसको बता देता हूँ। संगीति पहली अगर संगीति की बात करें हम, तो पहली संगीति जो हुई थी ये दो सौ अट्ठानवे बीसी में, जो कहाँ हुई थी ये? ये हुई थी पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र। जो इस उस टाइम के राजा कौन थे? राजा थे चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य। और इनके उस बात के अध्यक्ष बना करते थे, जो ये संगीति हुआ करती थी उसके अध्यक्ष हुआ करते थे स्थूलभद्र, स्थूलभद्र थे। कौन थे? स्थूलभद्र, ठीक है, उसके अध्यक्ष थे स्थूलभद्र। बात करते हैं दूसरी संगीति की। दूसरी संगीति की अगर हम बात करें तो दूसरी संगीति में जो थी 512 एडी में हुई। कब हुई? 512 एडी में। कहाँ हुई थी? बल्लभी में। कहाँ हुई थी? बल्लभी में, ठीक है, जो कि गुजरात में। कहाँ? गुजरात में। और इसमें जो क्या हुआ था, इसका अध्यक्ष कौन थे? इस टाइम पर जो अध्यक्ष हुए थे वह अध्यक्ष हुए थे क्षमा श्रवण। कौन हुए? क्षमा श्रवण। इन्होंने जो है बारह अंग और बारह उपांग जोड़ दिए थे, ठीक है। दोस्तों अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो शेयर और लाइक्स और कमेंट्स करना ना भूलें। Thanks For watching.